थोड़ा समय निकाल कर वीडियो एक वार जरूर देखें नमबर एक, रोजाना नीबू मिलाकर गुन-गुना पानी पीएं आपकी भी ख्वाइस है कि आपके चहरे का गलो हमेशा बना रहे तो इसलिए रोजाना सुवह एक से दो गलास गुन-गुना पानी और नीबू की कुछ बूने मिलाकर पीना होगा इससे सरीर के विसेलितत्व यानि टॉक्सिन को बाहर सरीशे बाहर निकालने में मदद मिलती है इससे आप बेहत खुस और फ्रेश फिल करोगे नमबर दो धूप में निकलने से पहले संस्क्रीम लगाएं अकसा धूप की बज़े से हमारी तुचा काली पड़ जाती है जो देखने में अच्छी नहीं लगती है ऐसे में तुचा को हमेशा कूप शुरत और जबान पनाय रखने के लिए तो चैरे और हाथ पैर पर SPF संस्क्रीम लगाना ना भूले क्योंकि संस्क्रीम आपको सुरस की तेज अल्टरा वाइलेट क्रिणों से पचाने का काम करती है नमबर तीन जंक फूट और स्मोकिंग बंद करें अगर आपको जंक फूट काने की स्मोकिंग करने के साथ ही चैरे को साथ ही चैरे को सिकोडते हुए बात करने, माते पर बल डालने, आखे चिम्चुमाने, हतेलियों को गालों पे डिकाने, पिंपल्स नोचने, आखे मसले जैसे बुरी आदतों का शिकार है तो जल से जल इन रुकसान पहुंचाने का काम करती है, इससे हमारे चैरे पर दाग दपे और जुरियां आने का कत्रा बढ़ जाता है, वही पार्टी में जाने पर मेकप के बाद भी ग्लो नहीं आपाता, नमबर चार, फेसियल या ब्लीच करवाने से बचे, अगर आप अकसर अपने चैरे क खुबसूरत बढ़ाने के लिए फेसियल या ब्लीच करवाती है, तो इससे जादा उप्योग से बचे, क्योंकि बहीने में एक से दो बार फेसियल या ब्लूच करने पर समेदन सील तचा पर बढ़ा असर पड़ता है, नमबर पाच, सुगर का सेवन कम से कम करें, रोजाना हुआ देख सकता है, आज की टिप्स कैसी लगी जरूर बताना मिलती है, नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबा